ltgrade की तैयारी कर रहे सभी दोस्तों को pankajkumarojha का नमस्कार। दोस्तों आ गया हूँ लेकर आपके सामने katherine mansfield को। आपका ltgrade का सिलेबस धीरे धीरे फिनिश हो रहा है और सबसे बड़ी बात है जो आ, हमारा पढ़ाने का ढंग है, हम आपको हिंदी में भी एक्सप्लेन कर देते हैं, इंग्लिश में भी एक्सप्लेन कर देते हैं और हिंदी का कंटेंट भी दे देते हैं। तो दैट्स वंडरफुल थिंग। दूसरों से पढ़ने में, हमसे पढ़ने में शायद यही फ़र्क है और हमें एग्जैक्टली मालूम है क्या आपके एग्ज़ाम में आना है, क्या नहीं आना है, कहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा पुटअप होते हैं। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि अगर टू द पॉइंट आप स्टडी जारी रखेंगे और हमारे नोट्स को जो कि हमारे पेड चैनल पर या हमारे ऐप पर प्रोवाइड किया जाता है उसको आप देखते रहेंगे तो आपको निश्चित तौर पर फ़ायदा होगा। क्योंकि हर चीज़ को हम चूँकि हिंदी भाषी क्षेत्र के हैं, हम आपको हिंदी में भी प्रोवाइड कर दे रहे हैं। मान लीजिए katherine mansfield का the fly है हमारे सिलेबस में, तो आपको सिर्फ इंग्लिश में मैटर नहीं मिलेगा, पूरी की पूरी शॉर्ट स्टोरी हिंदी में भी हम प्रोवाइड कर देंगे। और तो इससे बहुत मदद मिल जाती है, खासकर कहानी से तो कैरेक्टर्स पूछे जाएंगे या कहानी के बारे में कुछ पूछा जाएगा, तो अगर एक बार आपने हिंदी में कहानी पढ़ ली है, भले ही आपका कॉम्प्रिहेंशन उतना अच्छा नहीं है, तो आप बहुत अच्छा कर सकते हैं ltgrade में। कहने का मतलब जिसे इंग्लिश कम से कम आती है वो भी हमारे, अ, यहाँ बहुत अच्छा कर सकता है। तो आप लोगों का स्वागत है हमारे यहाँ, आप आ सकते हैं और हमारे कोर्स परचेज कर सकते हैं, जिससे आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। ltgrade का लिटरेचर का सिलेबस फिनिश होने वाला है और इसके बाद दोस्तों हम ग्रामर और जीएस के सिलेबस पे ज़्यादा कंसंट्रेट कर पाएंगे। आइए देखते हैं दोस्तों katherine mansfield को। अगर हम katherine mansfield की बात करें तो, अ, अगर इनका नाम देखें, Kathleen Mansfield, New Zealand writer. ये दोस्तों न्यूजीलैंड की राइटर हैं। कहाँ की हैं? न्यूजीलैंड की। यही जान, आ, ये ध्यान में रखिएगा आप, क्योंकि ये भी पूछा जा सकता है कि katherine mansfield hails from, मतलब कहाँ से बिलोंग करती हैं कैथलीन मै-, katherine mansfield, ये भी पूछा जा सकता है। तो न्यूजीलैंड की ये राइटर हैं, एसेइस्ट हैं एंड जर्नलिस्ट हैं। Was widely considered one of the most influential and important authors of the modernist movement. जो, आ, आधुनिकतावाद है, जो मॉडर्निस्ट मूवमेंट है, उसकी बहुत ही प्रभावशाली ऑथर मानी जाती हैं katherine mansfield. आगे देखते हैं दोस्तों, she was born on fourteen October 1888 in Wellington, New Zealand. Wellington में क्रिकेट मैच खेला जाता है। अगर जो लोग क्रिकेट में इंटरेस्ट रखते हैं तो न्यूजीलैंड के जब इंडियन टीम जाती है तो वेलिंगटन में कोई ना कोई मैच ज़रूर रखा जाता है, तो आपको वेलिंगटन याद रहेगा। इनका जन्म भी वेलिंगटन न्यूजीलैंड में हुआ था। ओके, ये ध्यान में रखना है आपको।
उसके अलावा दोस्तों देखते हैं her real name was Katherine Mansfield Beauchamp. इनका ये रियल नेम नाम था कैथराइन मैंसफील्ड ब्यूचैम्प मरी, ये इनका रियल नेम है। पूरा नाम अगर पूछा जाता है कैथराइन मैंसफील्ड ब्यूचैम्प मरी, ये पूरा नाम इनका है, ये आपको ध्यान में रखना है। हमारे यहाँ टू द पॉइंट जो भी हम बताएंगे आपको टू द पॉइंट बताएंगे, और आपके सिलेबस से रिलेटेड अगर हम जो चीज़ें बता रहे हैं, जो चीज़ें हाईलाइट कर रहे हैं, इसका मतलब वो आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। और, अ, यकीन मानिए दोस्तों, इसी स्ट्रेटजी को फॉलो करते वक्त हमने टॉप किया था, वसुंधरा मैम की एट्थ रैंक आई थी, यही सारी चीज़ों को हमने यही स्ट्रेटजी को फॉलो किया था। और टीजीटी में भी हमने यही स्ट्रेटजी अपनाई थी, जब पहली रैंक मेरी आई तो यही स्ट्रेटजी थी मेरी पढ़ने की। और चूँकि हर एक पॉइंट को हमें एग्जैक्टली अब धीरे धीरे पढ़ाते पढ़ाते और पढ़ते पढ़ते ये मालूम हो गया है कहाँ से क्वेश्चन आने हैं, कैसे क्वेश्चन आने हैं, क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए। अपार्ट फ्रॉम और वीडियो लेक्चर्स, जैसे बहुत सारे लोग, बहुत सारे टीचर्स लाइव क्लासेस चलाते हैं, लेकिन लाइव क्लासेस में आपको जो कंटेंट एक घंटे में मिलता है वो कंटेंट हमारे यहाँ आपको दस मिनट में ही हम दे देते हैं। कहने का मतलब पचास मिनट की अगर हमारी क्लास चल रही है रिकॉर्डेड वीडियो की, तो वो दो घंटे तीन घंटे का मटेरियल हम आपको देते हैं। हमारे यहाँ प्रोफेशनली बहुत ही लॉजिकल ढंग से आपको तैयार किया जाता है सफल होने के लिए, और कुछ नहीं, नो एंटरटेनमेंट, बाकी चीज़ें नहीं। क्योंकि कुछ दिन अगर हम मेहनत कर लेते हैं, कुछ दिन हम बहुत हार्डवर्क कर लेते हैं, तो वो लॉन्ग टर्म में हमारे लिए बेनिफिशियल होता है, ना कि, अ, बिल्कुल, अ, जैसे लाइव क्लासेज होती हैं एक तरह का एक कई बार एंटरटेनमेंट भी उसमें जुड़ा होता है या बाकी चीज़ें होती हैं। टीचर एक ही मटेरियल को दस मिनट के मटेरियल को पचास मिनट तक खींचता है, लेकिन वो हमारे लिए हमारे उसूलों के ख़िलाफ़ है, इसलिए हम ऐसा नहीं करते। हम सीधे प्रोफेशनली, बहुत ही प्रोफेशनली आपकी पढ़ाई की चिंता करते हैं और आपको कैसे सफल होना है आपको हम गाइड करते हैं। और हमारा टारगेट है पूरा का पूरा कि जितने सिलेक्शन हों आपकी बार ltgrade में इंग्लिश में लगभग फिफ्टी परसेंट सिलेक्शन हमारे यहाँ से हो टोटल सिलेक्शन का, और इस उद्देश्य को ध्यान में रख के हम आगे बढ़ रहे हैं। आइए देखते हैं इनके फादर का नाम देख लेते हैं दोस्तों। इनके फादर हेराल्ड बुचैम थे, मदर का नाम एनी बुचैम था, तो ये ध्यान में रखना है, हेराल्ड बुचैम, एनी बुचैम इनके, अ, पेरेंट्स थे। She wrote under the pen name of Katherine Mansfield. किस पेन नेम से लिखा इन्होंने? Katherine Mansfield इनका पेन नेम है, ध्यान में रखिएगा। जो ओरिजिनल नेम था वो मैंने आपको बताया है, ये Katherine Mansfield बुचैम मुरी, ये ओरिजिनल नेम था। पेन नेम Katherine Mansfield के पेन नेम से लिखती थी। She married John Middleton Murry, a critic and essayist. ये जॉन मिडल्टन से इनकी शादी हुई, जो कि एक आलोचक थे और इस निबंधकार भी थे। In 1918 after the divorce from George Bowden, कब इनकी शादी हुई जॉन मिडल्टन से? 1918 में, जब इनका जॉर्ज बाउडन से तलाक हो गया, उसके बाद इनकी शादी जॉन मिडल्टन से हुई। जॉन मिडल्टन आलोचना के क्षेत्र में, क्रिटिकल क्षेत्र में एक बड़ा नाम है। Her first story entitled In a Blake, ध्यान में रखिएगा, first story In a Blake was published when she was nine years old. पहली स्टोरी जब सिर्फ नौ वर्ष की थी तभी पब्लिश हो गई थी। कितनी प्रतिभा थी, इससे इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। It appeared in the High School Reporter in Wellington with the editor's comment that it shows promise of great merit. उसमें नोट लिखा हुआ था, जो उसमें लिखा हुआ था it shows promise of great merit, कि अच्छे गुण का द्योतक है इनकी जो कहानी थी, पहली कहानी इन अ ब्लैक जो कि नौ वर्ष की थी तभी हाई स्कूल रिपोर्टर में पब्लिश हो गई थी। Her final work, apart from unfinished material, was published posthumously in the Dove's Nest and Something uh, Childish. अब देखिए इनका जो फाइनल वर्क है, जो अनफिनिश्ड वर्क है उसको छोड़ के जो इनका फाइनल वर्क है, जो कंप्लीट वर्क है, वो कहाँ पब्लिश हुआ? पास्थ्यूमसली, मतलब इनकी डेथ के बाद द डव्स नेस्ट में 1923 में पब्लिश हुआ, एंड समथिंग चाइल्डिश में 1924 में। मतलब जो इनका पूरा काम था, कंप्लीट वर्क था, वो डफ्स नेस्ट में 1923 में और समथिंग चाइल्डिश 1924 में पब्लिश हुआ। जो अनफिनिश्ड वर्क था उसको छोड़ के। She died of pulmonary haemorrhage. Pulmonary haemorrhage से इनकी डेथ हुई दोस्तों। पल्मोनरी हैमरेज क्या होता है? एक तरह के फेफड़ों का <clears throat> जैसे बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो जाती है, फेफड़ों से बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो जाती है। दरअसल इनको पहले ही ट्यूबरकुलोसिस हुआ था और उसके बाद पल्मोनरी हैमरेज हो गया, जिससे इनकी डेथ हुई 9 जनवरी 1923 को। कहाँ पर डेथ हुई? फ्रांस में। न्यूजीलैंड के वेलिंगटन में जन्म हुआ था दोस्तों, ध्यान में रखिएगा, और फ्रांस में डेथ हुई। She was buried at Cimetière d'Avon, Avon near Fontainebleau, France. कहाँ पर इनको दफनाया गया, दफन कहाँ किया गया? सिमेटियर डी एवॉन में इनको दफन किया गया। ये कहाँ पर है? फाउंटेन ब्लू के नज़दीक है, फ्रांस में। ये सारे तथ्यों को आप दिमाग में रखिएगा, ध्यान में रखिएगा। आइए स्टोरी पर आते हैं, the fly by Katherine Mansfield. ये एक शॉर्ट स्टोरी है दोस्तों, पहली चीज़ जानिए, क्योंकि ये भी पूछा जा सकता है कि the fly है क्या, कौन सा जॉनरा है, शॉर्ट स्टोरी है, नॉवेल है कि नॉवेला है। तो ये कई बार बहुत बेसिक क्वेश्चन किए जाते हैं, इसलिए जो भी आपके सिलेबस में रचनाएं हैं उनको आप ध्यान में रखिए कि कौन सा प्रोज वर्क है, कौन सा नॉवेल है, कौन सा एसे है, ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा सारी चीज़ों को। पोम्स में पोम, पूरी पोम हमने फिनिश कर दी, ड्रामा वाला सेक्शन फिनिश कर दिया, आप उसको अवेल कर सकते हैं। आप जो हमने डिस्क्रिप्शन में हम आपको नंबर दे देंगे, डिस्क्रिप्शन में आप नंबर देख लीजिएगा। और कहने का मतलब एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव तैयारी अगर आप बहुत बेहतरीन ढंग से करना चाहते हैं तो आपका स्वागत है। अगर आप मेहनती स्टूडेंट हैं और जुड़ के हमसे आप अच्छी रैंक लाना चाहते हैं तो आपका स्वागत है।
अदरवाइज बाकी जगहों पे तो आप जानते ही हैं दुकानें खुली ही हुई हैं। The Fly is a short story by Katherine Mansfield. Katherine Mansfield की शॉर्ट स्टोरी है फ्लाई, ध्यान में रखिएगा। जॉनरा क्या है? Short story. The story was first publish in the Nation and Athenaeum on 18 March 1922 and it later appeared in the Dove's Nest and Other Stories. अब देखिए यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात क्या है कि पब्लिश कहाँ हुई सबसे पहले? The nation and Athenaeum में पब्लिश हुई सबसे पहले। ओके, कब? 18 मार्च 1922 को the nation and Athenaeum में पब्लिश हुई 18 मार्च 1922 को, और बाद में किस में पब्लिश हुई? Dove's Nest and Other Stories में भी आई 1923 में। ये ध्यान में रखिएगा आप। The Fly is an existential study of the effects of senseless death upon others and their loss of will. अब देखिए फ्लाई में है क्या, इसको समझ लीजिए। फ्लाई स्टोरी किस बारे में है, नहीं तो आप कंफ्यूज होंगे स्टोरी पढ़ के कि स्टोरी में था क्या आखिर, आपको समझ में नहीं आएगा। देखिए the Fly is an existential study, अस्तित्ववादी अध्ययन है। जो the fly नाम की शॉर्ट स्टोरी है, लघु कहानी है, वो अस्तित्ववादी अध्ययन है। जो सेंसलेस डेथ हुई वर्ल्ड वार फर्स्ट में, कई युद्ध लड़े यूरोप ने, यूरोप में जो डार्विन की थियरी थी सर्वाइवल ऑफ the fittest की, कई युद्ध करवा दिए उसने, कई युद्ध हुए। तो उस युद्ध में जो सेंसलेस डेथ हुई, महत्वहीन, जैसे अभी रूस और यूक्रेन का चल रहा है, कोई मतलब नहीं है, लोग मारे जा रहे हैं, लोग घर से विस्थापित हो रहे हैं, दूसरे देशों में जा रहे हैं, कोई इसका सेंस निकलता है क्या? तो सेंसलेस डेथ पर ही इसकी थीम है। दूसरों पर जो सेंसलेस, अ, डेथ इम्पोज कर दी जाती है वो इसकी थीम है। ओके, ये ध्यान में रखना है आपको। The Fly is an existential study of the effects of senseless death. और जो सेंसलेस डेथ होती है उसका प्रभाव क्या पड़ता है, जिसके परिवार में वो डेथ हुई है, जिसके घर में वो डेथ हुई है, उस पर उसका प्रभाव क्या होता है। तो ये एग्जिस्टेंशियल स्टडी है, effects of the senseless death upon others and their loss of will. Theme of the story, अब स्टोरी की थीम पर आते हैं। ग्रीफ है, दुख है, मॉर्निंग है, कहीं ना कहीं निराशा है, हताशा है, death and forgetting are the main themes of the story. आगे देखते हैं अगला पॉइंट दोस्तों। The story relates a meeting between a businessman referred to as the boss. एक बॉस, the boss नाम का इसमें बिजनेसमैन होता है एंड his friend, उसका एक दोस्त होता है। दो लोग पहले आप ध्यान में रखिए, एक बिजनेसमैन है, उसका नाम क्या है, the boss, the boss and उसका एक दोस्त है। ओके, The conversation stirs up thoughts of the boss's late son. अब जो बातचीत होती है इन दो दोस्तों में, उससे क्या विचार सामने आते हैं? जो बॉस का गुजरा हुआ पुत्र है, कहीं ना कहीं उसकी थॉट, तो उसका, उसका ख्याल वापस आ जाता है बॉस के मन में, जो वर्ल्ड वार फर्स्ट में मारा गया था। मतलब दो दोस्त बात कर रहे हैं, बातों ही बातों में उसे अपने उस पुत्र की याद आ जाती है the boss को, जो कि वर्ल्ड वार फर्स्ट में मारा गया है। And afterward he, uh, methodically kills a fly on his desk. उसके बाद वो क्या करता है, एक फ्लाई है उसकी दवात में इंक पॉट में पड़ी हुई है, उसे निकालता है, पहले उस पर एक बूंद डालता है इंक की, तो वो थोड़ा सा वो सरवाइव करने की कोशिश करती है वो मक्खी, लेकिन उसके बाद दूसरा जब दूसरी बार उस पर इंक का दूसरी बूंद डाली जाती है तो वो फिर सरवाइव नहीं कर पाती। उसके बाद ऐसा करता है the boss. पहले उसका दोस्त आता है, उससे मिलता है, बातें करते हैं, the boss को अपने मित्र के, अपने भा-, आ, पुत्र की याद आ जाती है। उसके बाद वो देखता है कि दवात में जो इंक पॉट है, इंक पॉट में, आ, उस समय इंक पॉट चलता था, लोग लिखते थे निब वाले पेन से, अगर आपको याद हो, अगर आपने कभी एक्सपीरियंस किया हो, आ, तो फिर क्या होता है कि वो उस फ्लाई को, उस मक्खी को निकालता है। निकालने के बाद देखता है कि वो मक्खी सर्वाइव करने की कोशिश कर रही है, तो उस पर एक बूंद डाल देता है इंक की। तो वो जब एक बूंद डालता है तो वो सर्वाइव करने की कोशिश करती है, उससे बाहर निकलने की कोशिश करती है, फिर दूसरी बूंद डाल देता है तो वो फिर मर जाती है। कहने का मतलब ये जो the fly है सिंबॉलिक है, कैसे लोग मारे जाते हैं सेंसलेसली। मतलब मक्खी को मारने का, the boss ने जो मक्खी को मारा उसका कोई रीजन आपको समझ में आता है? कोई रीजन नहीं है। एक सेंसलेस डेथ हुई the fly की, वो एक सिग्निफिकेंस है कि कैसे लोग मारे जाते हैं। जो मक्खी पर स्याही की एक बूंद वो डालता है तो मक्खी उससे उबर जाती है, लेकिन जब दूसरी बूंद वो डालता है तो मक्खी मर जाती है। जिस प्रकार मक्खी को the boss नाम के बिजनेसमैन ने मार दिया बिना किसी सेंस के, उसी प्रकार लोग विश्व युद्ध में मारे गए। इस कहानी का मेन मोटो यही है, इस कहानी का मेन मतलब यही है। Who died in one war first and afterwards he methodically kills a fly on his desk. वो बाद में पहले तो उसे अपने पुत्र की याद आती है, अपने दोस्त से बात करने के बाद उसके बाद वो एक मक्खी को मार देता है। The boss's cruel action and philosophical ruminations on the pointless, uh, pointlessness of life paint the unsettling picture of war and its consequence. अब देखिए जो the boss's cruel action and philosophical rumination, rumination क्या होता है? जब किसी भी चीज़ के बारे में हम बार बार हमारे दिमाग में ख्याल आता है किसी चीज़ के बारे में, वो अपने पुत्र के बारे में रूमिनेट कर रहा होता है, विचार कर रहा होता है, और वो क्रूयल एक्शन जो म-, मक्खी को मारने का, फ्लाई को मारने का, एक बूंद पहले स्याही उस पर गिराता है, फिर दूसरी बूंद स्याही गिराता है, मक्खी मर जाती है। तो जो उसका ये निर्दय कार्य है मक्खी को मारने का, और जो उसकी दार्शनिक मंत्रणा है, जो दार्शनिक विचार है, वो क्या दिखाता है? वो यही शो कर रहा है pointlessness of life paint an unsettling picture of war and its consequences, कि युद्ध का जो एक दृश्य है और युद्ध का जो दुष्परिणाम है और जो सेंसलेस डेथ हो रही है युद्धों में, उसको दिखाया गया है। जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि मक्खी को बिना किसी मतलब के वो जिस प्रकार मार देता है, उसी प्रकार युद्ध में इंसान बिना मतलब के मारे जाते हैं। In short, the fly has been recognized as a dark portrayal of World War First. मतलब इस मक्खी के जरिए विश्व युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध का चित्रण किया गया है ऑन यूरोपियन सोसाइटी। यूरोपीय समाज पर प्रथम विश्व युद्ध का जो प्रभाव पड़ा उसका चित्रण the fly नामक स्टोरी के जरिए या उस मक्खी के जरिए किया गया है। And more broadly the effect of, of loss and grief on the human psyche. जो प्रभाव पड़ता है, जो दुख होता है मानव मस्तिष्क पर, मानव के मनोविज्ञान पर, ओ, ओ, ओके, उसको दिखाया गया है। किसके जरिए? The fly नाम की स्टोरी के जरिए। आइए इसके कैरेक्टर्स देख लेते हैं दोस्तों। कैरेक्टर्स इस स्टोरी में मिस्टर वुडीफील्ड है, an old and infirm man, एक बूढ़ा व्यक्ति है mister Woodifield, who is only allowed to leave his house on Tuesday. उसको उसके घर वाले सिर्फ एक दिन घर से बाहर जाने की आज्ञा देते हैं, क्योंकि वो बहुत वृद्ध है। सिर्फ ट्यूसडे को पूछा जा सकता है कि मिस्टर वुडीफील्ड को कब अलाउ किया जाता है, किस दिन अलाउ किया जाता है घर से बाहर निकलने के लिए। तो उसके जो फैमिली मेम्बर्स हैं, चूँकि बहुत वृद्ध हो गया है मिस्टर वुडीफील्ड, तो सिर्फ ट्यूसडे को उसे अलाउ करते हैं, मंगलवार को वो घर से बाहर निकल पाता है। He lives with his wife and daughter, अपनी पत्नी और पुत्रियों के साथ, पुत्री के साथ वो रहता है। कौन? मिस्टर वुडीफील्ड। रेजी के बारे में देखते हैं। The son of Woodifield dies in World War First. अब वुडीफील्ड का बेटा है रेजी, जिसकी वर्ल्ड वार, इसके भी वुडीफील्ड के बेटे की भी वर्ल्ड वार प्रथम में, प्रथम विश्व युद्ध में डेथ होती है रेजी की। The boss a well off friend of his. Boss क्या है? मिस्टर वुडीफील्ड का दोस्त है। The boss एक बिजनेसमैन है और मिस्टर वुडीफील्ड का दोस्त है, who has lost son in World War First. इसका भी एक बेटा विश्व युद्ध प्रथम में मारा जाता है। प्रथम युद्ध कहने का तात्पर्य ये है दोस्तों कि the boss और जो मिस्टर वुडीफील्ड हैं, दोनों के बच्चे प्रथम विश्व, विश्व युद्ध में मारे गए हैं। मैसी ऑफिस बॉय है जो कि the boss के घर पे रहता है। Massey. The fly a symbolic device of the story. The fly है जो मक्खी है, एक सिंबॉलिक डिवाइस है, एक तरह से प्रतीकात्मक रूप से मक्खी को सेंसलेसली मारने के जरिए युद्ध में किस तरह से, अ, जो एक अर्थहीन मृत्यु होती है उसको दर्शाया गया है। गर्ट्रूड की बात करें, मिस्टर विडीफील्ड्स डॉटर है गर्ट्रूड, और हेमलेट में भी गर्ट्रूड आती हैं हेमलेट की माँ के रूप में। ओके, तो गर्ट्रूड मिस्टर वुडीफील्ड्स की डॉटर। आइए कहानी को हिंदी में देख लेते हैं दोस्तों। ये रेयर है और क्योंकि हिंदी में कहानी बताने का उद्देश्य आपको सिर्फ इतना होता है कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। कॉन्सेप्ट का क्लियरेंस बहुत ज़रूरी है, सो that उसके बाद आप ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यूज करके उससे रिलेटेड, मैं अक्सर अपने सारे दोस्तों को बताता हूँ, सारे तैयारी करने वाले एस्पिरेंट्स को बताता हूँ कि जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे, कॉन्सेप्ट क्लियर करिए। कॉन्सेप्ट क्लियर करने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन आपको प्रैक्टिस भी करनी होगी। आपके एग्ज़ाम का नेचर एमसीक्यूज का है। आज तो हम देखते हैं उन लोगों को जो कभी एमसीक्यूज की निंदा करते थे, आज एमसीक्यूज पढ़ा रहे हैं। एमसीक्यूज के बेस पे जो लोग मेरी, जो क्रिटिक्स थे और बहुत सारे लोग मशरूमिंग खैर हो रही है, मैं उस मशरूमिंग पे नहीं जाना चाहता, लेकिन हमारे यहाँ आपको बिल्कुल जिम्मेदारी के साथ पूरा सिलेबस कंप्लीट करवाया जाता है। जिम्मेदारी के साथ आपको कोई झूठा आश्वासन नहीं दिया जाता। हमारे यहाँ किसी के सपनों के साथ खिलवाड़ नहीं किया जाता। हम आपका आह्वान करते हैं, अगर आप आते हैं हमारे यहाँ, अगर आप पढ़ाई करते हैं तो हमारे यहाँ आपकी बेहतरीन तैयारी होगी। और डिस्क्रिप्शन में नंबर्स दिए हुए हैं, आप उन नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारे telegram channel को जो कि फ्री है उसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसके अलावा आप हमसे और भी माध्यमों से जुड़ सकते हैं। आप चाहें तो इंस्टा पे आ सकते हैं, ट्विटर पे आ सकते हैं, आप जुड़ सकते हैं। सारे लिंक हम आपको दे देंगे डिस्क्रिप्शन में। आइए देखते हैं कहानी का हिंदी सारांश। यह कहानी एक वृद्ध व्यक्ति के जीवन की दुखद घटना का वर्णन है जिसे वह बॉस कहती है। जो लेखिका हैं वो बॉस नाम के व्यक्ति की कहानी कहती हैं, ओके, जिसके युवा पुत्र की युद्ध में मृत्यु हो गई थी। प्रथम विश्व युद्ध में उसके युवा पुत्र की मृत्यु हो गई थी। और इसी जो द बॉस नाम का व्यक्ति है, इसका दूसरा मित्र, मित्र जो है वो कौन है? मिस्टर वुडीफील्ड है, जो इतना बूढ़ा है कि उसका परिवार उसे इस डर से प्राय बाहर नहीं आने देता और उसके साथ कोई दुर्घटना ना हो जाए। कहने का मतलब बहुत वृद्ध हो चुका है, उसके फैमिली मेम्बर्स वुडीफील्ड के उसे बाहर नहीं जाने देते कि कहीं कोई एक्सीडेंट ना हो जाए। वह सप्ताह में केवल एक बार मंगलवार को ही बाहर आ सकता था, जब उसे अच्छे कपड़े पहनाए जाते थे और वह दिन भर शहर में कहीं भी जाने के लिए स्वतंत्र था। उस दिन इस बात की कोई चिंता नहीं करता था कि वह कहाँ जाता था अथवा क्या करता था, और वह अपने मित्रों के साथ मौज करता था। वुडीफील्ड मंगलवार को निकलते थे, मित्रों के साथ घूमते थे, टहलते थे, और चूँकि बहुत ओल्ड हो चुके थे तो उसके फैमिली मेम्बर्स सिर्फ मंगलवार को ही अलाउ करते थे कि तुम जाओ और घूमो, टहलो, थोड़ा अपने दोस्तों से मिलो। तो वो ये काम करता था मंगलवार को। एक मंगलवार को अपने पुराने मित्र बॉस के पास गया। एक ट्यूसडे को कहाँ गया? अपने मित्र बॉस के पास गया, जो अब भी मजबूत और तगड़ा था। बॉस कैसा था? बॉस का जो डिस्क्रिप्शन है, वृद्ध बॉस भी था लेकिन अब भी मजबूत और तगड़ा था, यद्यपि उससे पाँच वर्ष बड़ा था। वुडीफील्ड से बॉस उम्र में पाँच वर्ष ज़्यादा था, लेकिन फिर भी वो अभी तगड़ा लगता था, वो थोड़ा हिष्ट पुष्ट लगता था। वो उसके साथ उसके ऑफिस के कमरे में बैठा था। अब वुडीफील्ड और बॉस दोनों मित्र हैं, दोनों ऑफिस में एक ही कमरे में बैठे हुए हैं और बहुत आराम महसूस कर रहे हैं दोनों।
खासकर वुडी फील्ड। बॉस को तब बहुत अभिमान हुआ और वुडी फील्ड ने उसके यहाँ प्राप्त होने वाले आराम की प्रशंसा की। अब देखिए, बॉस को तब बहुत अभिमान हुआ जब वुडी फील्ड ने उसके यहाँ प्राप्त होने वाले आराम की प्रशंसा की। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, जो आदमी झूठी शान शौकत में, मतलब एक झूठा ईगो, ऑफिस में बैठा हुआ है, उसने प्रशंसा की कि बहुत आराम मिल रहा है मुझे, और थोड़ा सा बॉस को बहुत ईगो फील हुआ, बहुत अच्छा लगा कि हाँ हमारे यहाँ बहुत सारी सुविधाएं हैं, बहुत सब कुछ अच्छा है। उसने बताया कि उसने नई दरी, नए फर्नीचर तथा विशाल पुस्तकों की अलमारी व सुंदर मेज से अपने कमरे का नवीनीकरण किया है। बॉस ने बताया कि हमने नई दरी ली है, नए फर्नीचर लिए हैं, विशाल पुस्तकें और अलमारी और सुंदर मेज, ये सबसे इसका जो एक तरह से डेकोरेशन कर दिया है या इसका बिल्कुल नवीनीकरण कर दिया है। उसने उसे अपना नया बिजली का हीटर भी दिखाया जो जीवन में उसकी नवीन रुचि का द्योतक था। उसने ये भी दिखाया था बॉस, जो बॉस है कि देखिए हमने नया हीटर भी लिया है। अचानक वुडी फील्ड ने एक फ्रेम में एक गंभीर दिखाई पड़ने वाले लड़के को पूरी यूनिफॉर्म में देखा। एकाएक वुडी फील्ड देखता है कि यूनिफॉर्म में एक लड़का है, वह लगभग छः वर्ष पुराना था, जो फोटो थी लगभग छः वर्ष पुरानी थी, और इस फोटो ने उसे कुछ स्मरण करा दिया। वुडी फील्ड को कुछ याद आया फोटो देख के, यूनिफॉर्म में एक लड़के की फ़ोटो देख के। जाहिर सी बात है वुडी फील्ड का लड़का भी प्रथम विश्व युद्ध में मारा गया था, तो बहुत सारी चीज़ें वुडी फील्ड को याद आ गई। बॉस ने अपने डेस्क के नीचे एक दराज खोली और शराब की एक बोतल निकाली। बॉस ने क्या किया, जो बॉस नाम का व्यक्ति है, वुडी फील्ड का जो दोस्त है, दराज से खोली और एक शराब की बोतल निकाली। मिस्टर वुडी फील्ड को बहुत आश्चर्य हुआ क्योंकि उसे घर पर शराब पीने की आज्ञा नहीं थी। वुडी फील्ड को आश्चर्य था, बॉस ने चूँकि शराब निकाली थी, दोनों पीने की प्लानिंग कर रहे थे, जबकि वुडी फील्ड को घर पे शराब पीने की आज्ञा नहीं थी अपने घर पे। बॉस ने उसे दो गिलासों में पलटा और उन्होंने साथ साथ आनंद लिया। दोनों जो है मदिरा पान करने लगे, शराब का सेवन करने लगे। अचानक शराब के प्रभाव में मिस्टर वुडी फील्ड के विचार अतीत की ओर मुड़ गए और उसने अपने बेटियों के बारे में बताया जो बॉस के बेटे फोटो वाले युवक रेजी की कब्र देखकर बहुत दुखी हुई। उसने क्या बताया वुडी फील्ड ने? भाई शराब का नशा था, नशे में उसने बताया कि उसने क्या बताया कि जो मेरी लड़की है वो जो बॉस के बेटे की कब्र को देख के बहुत दुखी हुई। कहने का मतलब बॉस का बेटा, बेटे की डेथ हो गई थी, उसकी लड़की गई होगी कब्रगाह में, उसने बॉस कहने किसकी बेटी? वुडी फील्ड की बेटी, वुडी फील्ड की बेटी बॉस के बेटे की कब्र को देख के बहुत दुखी हुई, ऐसा बताया किसने? वुडी फील्ड ने। ये बच्चे एक दूसरे से बहुत घनिष्ठ थे। कहने का मतलब जो वुडी फील्ड की लड़की है और जो बॉस का लड़का था वो एक दूसरे से बहुत घनिष्ठ संबंध थे, बहुत दोस्ताना संबंध थे। इसीलिए जो वुडी फील्ड की लड़की है बॉस के बेटे की कब्र को देख के बहुत दुखी हुई, ऐसा वुडी फील्ड ने बॉस से बताया।
उसने यह भी बताया कि कब्र का स्थान बहुत सुंदर था और लड़कियों को देखकर बहुत प्रसन्नता हुई। उसने बॉस से पूछा कि क्या वह कभी वहाँ गया है। वुडीफील्ड ने पूछा, क्या अपने बेटे की कब्र पे कभी गए हो? परंतु उसने मना कर दिया। उसने कहा कि नहीं, मैं नहीं गया, अपने बेटे की कब्र पे नहीं गया। बॉस की दुखी भावनाओं को चिंता किए बिना ही मिस्टर वुडीफील्ड ने विस्तार से वर्णन किया कि वहाँ होटल वालों ने ग्राहकों को किस प्रकार लूटा। वो बताता है वही सारी चीज़ें कि हम वहाँ गए थे कब्र के पास, कैसे क्या क्या हुआ। फिर मिस्टर वुडीफील्ड वहाँ से चला गया और बॉस ने अपने डेस्क, अपनी डेस्क बंद कर ली। अब वह बहुत गंभीर था। बॉस का मूड थोड़ा सा सीरियस हो गया और कमरे में खालीपन की ओर देखता रहा। फिर उसने अपने दूत मेसी, जो ऑफिस बॉय था, को आज्ञा दी कि वह किसी को कमरे में ना आने दे, क्योंकि वह अकेला रहना चाहता था। और उसने दरवाज़ा बंद कर लिया। किसने? बॉस ने दरवाज़ा बंद कर लिया वुडीफील्ड के जाने के बाद, क्योंकि वो अब नहीं चाहता था कि उसके पास कोई आए। वो थोड़ा चिंता में था, शायद उसको अपने बेटे की याद आ रही थी जिसकी डेथ वर्ल्ड वार फर्स्ट में हो गई थी। एक प्रकार से बॉस को अचानक अपने मृत पुत्र की याद ताज़ा हो गई। वह उसे भूलने का भरसक प्रयत्न कर रहा था, परंतु मिस्टर वुडीफील्ड ने उसका पुराना घाव पुनः खोल दिया। वह इतना दुखी था कि वह स्वयं को हल्का करने के लिए कुछ देर के लिए रोना चाहता था। वह दुख भरे शब्दों में धीमी आवाज़ में मेरा बेटा बोल, बोला। बॉस ने दुख भरी आवाज़ में, नशे में था ही, मेरा बेटा ऐसा शब्द बोला, परंतु उसकी आंखों में आंसू नहीं आए। उसे आश्चर्य था कि उसकी आंखों में, कहने का मतलब इतने दुख में एक समय के बाद आंखें भी पथरा जाती हैं, आंसू नहीं आए उसकी आंखों से। उसकी मृत्यु के प्रथम कुछ महीनों में वह लगभग प्रतिदिन रोया करता था, जिससे उसे कुछ आराम मिलता था। वह समझता था कि उसे भूलना असंभव था। उसके जीवन में रुचि लगभग समाप्त हो गई थी और जीवन अब उसके लिए अर्थहीन था। उसे वो दिन याद आते थे जब उसका पुत्र जीवित था। उसने युद्ध से एक वर्ष पूर्व कार्यालय आना आरंभ कर दिया था। वह इतना सफल था कि प्रत्येक व्यक्ति उसे बधाई देता था और कार्यालय कर्मचारियों में बहुत प्रसिद्ध था। परंतु अचानक एक दिन तब समाप्त, तब सब समाप्त हो गया जब मैसी ने उस युवक की मृत्यु पर खेद प्रकट करने वाला एक टेलीग्राम उसे भेजा। कहने का मतलब सब कुछ अच्छा चल रहा था, एकाएक इसके बेटे की डेथ हो गई प्रथम विश्व युद्ध में। यह लगभग छः वर्ष पूर्व की बात है। बॉस को लगा कि छः वर्ष का यह समय अत्यंत शीघ्र व्यतीत हो गया है। वह उठा और फोटो देखना चाहता था, परंतु वह साहस नहीं जुटा सका, क्योंकि उस फोटो में वह लड़का अपनी वास्तविकता से बिल्कुल भिन्न दिखाई पड़ रहा था। तभी अचानक एक अप्रत्याशित घटना हुई और उसने देखा कि एक मक्खी रोशनाई की दवात पर गिर गई थी। ये सब सोच ही रहा था बॉस अपने बेटे के बारे में, अपने बेटों की, बेटे की याद में खोया हुआ था। तभी उसने देखा कि दवात जो इंकपॉट होती है दोस्तों, इंग्लिश में इंकपॉट बोलेंगे तो उसे क्या दवात में एक उसने देखा कि एक मक्खी जो है गिर गई है, वह बाहर आने का प्रयत्न कर रही थी। वो जो मक्खी गिरी हुई थी वो बाहर आने की कोशिश कर रही थी दवात से, इंक पॉट से, परंतु हर बार असफल हो जाती थी। बॉस को लगा जैसे वह सहायता के लिए चिल्ला रही थी। उसे एक विचार आया, उसने पैन उठाया, मक्खी को स्याही से बाहर निकाला और उसे स्याही सोखते के एक टुकड़े पर रख दिया। जो सोखता होता है, स्याही सोखने वाला, पहले होता था जैसे स्याही गिर जाती थी तो सोखने का काम करता था, तो उसे एक स्याही सोखते के एक टुकड़े पर रख दिया मक्खी को। किसने? बॉस ने। मक्खी को तुरंत आराम मिला। उसने अपने अगले पांवों से अपना शरीर व पंख सुखाना आरंभ कर दिया। उसने इस प्रक्रिया को दोहराया और शीघ्र ही सामान्य हो गई और वह उड़ने के लिए तैयार थी और इस प्रकार अत्यंत गंभीर खतरे के पश्चात उसने जीवन को पुनः प्राप्त कर लिया था। मतलब मक्खी सरवाइव कर गई। तभी बॉस के मन में एक अद्भुत विचार आया। उसने स्याही से पेन डुबाया और मक्खी के ऊपर स्याही की एक बूंद डाल दी। मक्खी के ऊपर क्या किया उसने? स्याही की पहले निकाला, जब वो बिल्कुल उड़ने के लिए तैयार थी तो बॉस ने क्या किया, मक्खी के ऊपर स्याही की एक बूंद डाल दी। या उस निरीह जीव के ऊपर भारी बोझ के समान था, अब वह चलने के योग्य नहीं थी, परंतु उसने साहस बनाए रखा। किसने? मक्खी ने। मक्खी के बारे में बात हो रही है। उसने बहुत कठिनाई से स्वयं को आगे घसीटा, यद्यपि उसे बहुत कष्ट हुआ। शरीर सुखाने की सारी प्रक्रिया उसने आरंभ से पुनः दोहराई। बॉस ने अपने मन में मक्खी के साहस और तथा जितना भी उसके लिए संभव था जीवित रहने की दृढ़ता की महान प्रशंसा की। बॉस ने बहुत प्रशंसा की कि बहुत दृढ़ता है मक्खी में जीवन के प्रति, सर्वाइवल का बहुत बड़ा कमिटमेंट है, जीवित रहना चाहती है मक्खी, इसकी प्रशंसा की बॉस ने। ऐसा लगता था कि वह कभी न मरने की अत्यंत कोशिश कर रही थी। उसने अब चलना आरंभ कर दिया, यद्यपि इस बार उसकी गति बहुत धीमी थी। अचानक बॉस के मन में फिर से वही भयानक विचार आया। उसने पेन डुबोया और स्याही की एक बूंद फिर से उसके ऊपर डाल दी। यह मक्खी के लिए सहन करना असंभव थी। अब की बार उसमें गति दिखाई नहीं पड़ी और वह चित पड़ी रही। बॉस ने उसे पेन से हिलाया, परंतु उसमें कोई गति नहीं थी। वह मर गई थी। बॉस ने मक्खी के शरीर को उठाकर कूड़ेदान में फेंक दिया, परंतु वह अपने अंदर बहुत व्यथित था। उसने मैसी को घंटी बजाकर बुलाया और तुरंत नया स्याही सोखता लाने का आदेश दिया। मतलब जो सोखता होता है, स्याही सोखने वाला, लाने का आदेश दिया। अब उसे यह प्रतीत हुआ कि दुख और कष्ट जीवन के अंग होते हैं और हमें साहस से उसका सामना करना चाहिए। तो दोस्तों ये स्टोरी थी, जो इंग्लिश समरी है वो आप देख लीजिएगा। हिंदी समरी के बाद इंग्लिश समरी में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, इसको आप पढ़ लीजिएगा। पूरा का पूरा पीडीएफ आप हमारे एप्लीकेशन पे आके इसे अवेल कर सकते हैं, देख सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं और पूरा का पूरा मैटर और बाकी लिटरेचर का जितना भी स्टडी मटीरियल है वो आप अवेल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये रही the fly की स्टोरी और उससे रिलेटेड सारे फैक्ट्स जो एग्ज़ाम के लिहाज से आपके लिए महत्वपूर्ण हैं वो हमने आपको बताया। और दोस्तों आप हमसे टेलीग्राम पर फ्री में जुड़ सकते हैं, हमारे क्विजेज का फ़ायदा ले सकते हैं, ऐप से आप हमसे जुड़ सकते हैं। अगर आप ltgrade literature grammar GS का कोर्स लेना चाहते हैं चूँकि लिटरेचर ख़त्म ही होने वाला है, इसके बाद हम ग्रामर और जीएस पर ज़्यादा कंसंट्रेट करेंगे। अभी भी हमने ग्रामर और जीएस पढ़ाया है, लेकिन उतना ज़्यादा कंसंट्रेट नहीं कर पाए हैं। लेकिन लिटरेचर चूँकि बहुत बड़ा कोर्स है लिटरेचर का, ltgrade का, हालांकि जॉब भी बेहतरीन है, उसमें कोई दो राय नहीं, यूपी टीजीटी से मच बेटर जॉब है, मैं ये नहीं कहता, लेकिन उसी हिसाब से कोर्स भी थोड़ा बड़ा है, वर्क बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, कोई इतना टफ काम नहीं है। अगर कुशल मार्गदर्शन हो, अगर सही व्यक्ति का, एक प्रोफेशनल, जो व्यक्ति, जिस व्यक्ति को तैयारी करवाने का, जिस व्यक्ति ने खुद तैयारी की हो अच्छे से, अगर वो आपको गाइड कर दे तो आपका काम हो सकता है। ऐसा कुछ नहीं है, ज़्यादा दिनों की तैयारी नहीं होती। लेकिन आप जो यूट्यूब पर मशरूमिंग है उससे सावधान रहिएगा। यूट्यूब पे बहुत सारी दुकानें खुली हुई हैं और वो कई बार आपको दिग्भ्रमित कर सकते हैं। लोग पाँच पाँच सौ में, छः छः सात सात सौ में, हमें नहीं समझ में आता कैसे पढ़ा रहे हैं और कैसे वो, वो कर रहे हैं, ये मेरी समझ के बाहर की बात है। खैर एनीवे दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। आज का जो भी यूट्यूबर है या आज के जो भी यूट्यूब देखने वाले हैं, सब हमारे एस्पिरेंट्स भाई लोग सब बहुत जागरूक हो गए हैं। उन्हें अच्छे से मालूम है कौन सा स्टडी मटेरियल अच्छा है, कौन सा स्टडी मटेरियल परचेजेबल है, तो हमें कुछ ज़्यादा कहने की ज़रूरत नहीं है। आप अपना ध्यान रखिए, अपनी तैयारी का ध्यान रखिए, अपने मानसिक स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, अपने शारीरिक स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, रेगुलरली पढ़िए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। हंड्रेड परसेंट आपको सफलता मिलेगी। Thank you very much दोस्तों।